कहा जाता है कि बिल्ली करोना एसव होता है एक बार जम्मे रास्ते को कहीं घट से आ रहा था तो मैंने एक बिल्ली के रोने की आवास सुनी हाला कि उस समय मुझे पता नहीं था कि यह एक बिल्ली है बिल्ली करोना किसी छोटे बच्चे के रोने जैसा लगता है इसलिए मैं ब दूशित कर देती है, यह सारे kार्रे आवारा बिल्ली करती है, घर के अंदर पाली जाने वाली बिल्ली हर कहीं पर मुह नहीं मारती है, क्योंकि उनको सिखाया जाता है, यदि आप बिल्ली से परेशान हैं, तो आज के इस वीडियो में हम आपको बिल्ली बगाने के घरेलू बताने वाले हैं लेकिन बीडियो शुरू करने से पहले में एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा ये बीडियो पसंद आता है तो बीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो चलिए बीडियो को सुरू करते हैं कुछ लोग बिल्लियो को पालतु जन्बर के रूप में रखना पसंद करते हैं लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जिनने बिल्लियों पसंद नहीं होती हैं खास तोर पर जब हम street cats यानी आवारे बिल्लियों की बात करें तो ये घर के अंदर घुसकर खाने पीने की चीजों को मून लगा देती हैं या फिर कूडा कचरा आदी को फैलाना सुरू कर देती हैं इस बज़े से अगर आप अपने घर से बिल्लियों को दूर रखना चाहते ह तो ये घरलू तरीके अपना सकते हैं अकसर खाने में इस्तिमाल होने वाले सिरके का इस्तिमाल बिल्लियों को घर से भगाने के लिए भी किया जा सकता है बस एक कटोरी में बराबर मातर में पानी, डिस्वोसिंग, लिक्वीड और बिनेगर मिलाएं फिर इस मिस्रण को एक इस्प्रे बोतल में डालें, अब इस मिस्रण को उन जगा पर छिड़के जहां से बिल्लियों घर के अंदर आती हैं, कुछ दिनों तक लगातार इस सोल्यूसन का इस्तिमाल करते रहें, ऐसे करने से आपके घर के अंदर बिल्लियों को आना जाना ना के बराबर हो जाएगा बिल्ली को घर से भगाने के लिए पानी का इस्तिमाल किया जा सकता है, बस जब भी आप अपने घर के अंदर या बालकनी में बिल्ली देखें, तो उसे भगाने के लिए डंडे की जगे पानी का इस्तिमाल करें, दरसल बिल्लियों को पानी पसंद नहीं होता है, इसलिए उ तेजपत्ते की महग भी बहुत तीखी होती है, इस गंद का इंसानों पर कोई असर नहीं होता, लेकिन यह बिल्लियों को घर से दूर रखने के लिए काफी है, इसके लिए कुछ तेजपत्तों को पीस कर घर के उन हिस्सों में बिखेर दे जहां से बिल्लियां आती हैं, ऐसा क रासैनी की नाम सोडियम टेट्रावोरेट है, जिसका उपयोग चीटियों को घर से दूर रखने के लिए भी किया जा सकता है, इसके लिए बोरेक्स और चीनी को एक साथ मिला कर उन जगाँ पर रख दें, जहां से बिल्लियां घर के अंदर आती हैं, इस मिस्सरों को घर में तभी भी खेरें, जब घर में छोटे बच्चे या पालतु जानबन ना हो, क्योंकि यह उन्हें नुक्सान पहुंचा सकता है, इसे निबोरेक्स का फिडियो करते समय साबधानी बरते हैं, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है, तो दोस्तों ये थी कुछ ऐसे घरेलू उप क्योंकि झालत।